हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल होम TIUTION पे। दोस्तों, Haryana Police मेल कांस्टेबल के रिजल्ट और Female Constable के रिवाइज रिजल्ट को लेकर भी बड़ी खुशखबरी है। अगर आप जानना चाहते हैं वीडियो को ध्यान से पूरा देखिए। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और किसी प्रकार की latest news update, result notification को पाने के लिए हमें Telegram Channel पर ज्वाइन करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अब बात कर लेते हैं Haryana Police के रिजल्ट के बारे में। तो सबसे पहले बात करें दोस्तों, बहुत सारे कैंडिडेट पूछ रहे थे कि दुर्गा शक्ति का रिजल्ट कब तक आ जाएगा। तो दुर्गा शक्ति का रिजल्ट आपका 15 मार्च के आसपास आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि इसमें एक ही शिफ्ट में पेपर था, तो इसमें तो नॉर्मलाइजेशन का कोई चक्कर नहीं है, तो आपका रिजल्ट 15 मार्च के आसपास आपको देखने को मिल सकता है। दोस्तों, अब बात करते हैं कि Female Constable का रिजल्ट रिवाइज होगा कि नहीं होगा। तो दोस्तों, कल विधानसभा में मुख्यमंत्री साहब से सीईटी एग्जाम को लेकर Haryana Police में जो परसेंटाइज मेथड है, नॉर्मलाइजेशन है, उसको लेकर सवाल किए गए थे। तो मुख्यमंत्री साहब ने भी रिप्लाई दिया था। और एक बात सत्य है कि जो नॉर्मलाइजेशन है ये केवल एचएससी अप्लाई नहीं कर रही है, ये रेलवे, एसएससी हर एग्जाम में अप्लाई होता है। और एसएससी में तो ऐसा होता है कि एक बच्चा 200 में से एक सौ छियानवे नंबर लेकर भी फेल हो जाता है, और एक बच्चा 200 में से 170 नंबर लेकर भी 200 प्लस उसके नंबर हो जाते हैं। तो इस मेथड से तो पूरी दुनिया दुखी है, लेकिन जो मान्य है वो मान्य है। तो पहली चीज तो ये है कि नॉर्मलाइजेशन नहीं हटेगा, परसेंटाइज जो फॉर्मूला है, जो उसमें सोशियो इकोनॉमिक्स जो मार्क्स ऐड हो रहे हैं, उनमें थोड़ा सुधार करके रिजल्ट आपका रिवाइज होगा। ठीक है, तो Female Constable का जो रिजल्ट है डेफिनेटली रिवाइज होगा, और कुछ बच्चे जो सिलेक्टेड हैं अभी वो बाहर भी हो सकते हैं, और जो अभी सेलेक्ट नहीं हो पाए थे वो सिलेक्शन लिस्ट में उनका नाम आ सकता है। दोस्तों, बात करते हैं कि रिजल्ट कब तक जारी होगा। तो Female Constable का रिवाइज रिजल्ट 25 मार्च के आसपास आपको देखने को मिल सकता है। ठीक है, ऐसा मुख्यमंत्री साहब ने अपने बयान में विधानसभा में जवाब देते हुए कहा है दोस्तों। और जो परसेंटाइल मेथड, जो भी method Female Constable revise result में अप्लाई होगा, उसी मेथड से मेल कांस्टेबल का रिजल्ट भी तैयार होगा। तो दोस्तों, मेल कांस्टेबल का रिजल्ट आपको लगभग लगभग अप्रैल के पहले सप्ताह में देखने को मिलेगा दोस्तों। तो ये नई अपडेट है, लेटेस्ट अपडेट है। मुख्यमंत्री साहब ने विधानसभा में जवाब दिया था सारे प्रश्नों का, उन्हीं के संदर्भ में उन्होंने बताया था। तो Female Constable का रिजल्ट भी रिवाइज होगा, और जो मेथड Female Constable पर अब अप्लाई होगा उसी मेथड से मेल कांस्टेबल का रिजल्ट जारी किया जाएगा, जो कि लगभग लगभग अप्रैल के पहले सप्ताह में जारी किए जाने की संभावना है। ठीक है दोस्तों, तो ये आपके लिए लेटेस्ट अपडेट थी, इंतजार करते रहिए। ठीक है, और दुर्गा शक्ति का मैंने बता ही दिया है कि आपका 15 मार्च के आसपास आपको रिजल्ट देखने को मिल सकता है। इसी प्रकार की लेटेस्ट न्यूज अपडेट को पाने के लिए हमें SUBSCRIBE करें, बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।